आधार कार्ड से पैन कार्ड को डाउनलोड करने के लिए आपको सिंपल से एक वेबसाइट पर जाना है जिसका नाम है ई फिलिंग। इसके बाद आपको यहाँ इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की वेबसाइट पर चले जाना है। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। नीचे आपको स्क्रॉल डाउन करके एक ऑप्शन दिखेगा जिसका नाम होगा इंस्टेंट ई पैन। इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको सिंपल से नीचे आना है और आपको एक ऑप्शन नज़र आएगा चेक स्टेटस डाउनलोड पैन। इस ऑप्शन पर आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद आप देख पाएंगे यहाँ आपसे आपका आधार कार्ड नंबर पूछा जा रहा है। आपको यहाँ अपना आधार कार्ड नंबर डाल देना है। डालने के बाद आपको सिंपल से कंटिन्यू पर क्लिक करना है। कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो जो भी आधार कार्ड से आपके मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक ओटीपी जाएगा। ओटीपी आपको यहाँ पर फिल कर देना है। जैसा कि देख पा रहे हैं मैंने यहाँ फिल कर दिया है। अब आपको यहाँ नीचे कंटिन्यू पर क्लिक करना है। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद सक्सेसफुली आपको यहाँ दिख जाएगा पैन अलॉटेड सक्सेसफुली। यहाँ आपको आपकी डेट दिख जाएगी जिस दिन आपको पैन कार्ड अलॉट किया गया था, ठीक है। और नीचे कुछ आपको ये जानकारी और दिखेगी, जैसे कि मैं बता दूं जो भी आपका, अ, पैन कार्ड डाउनलोड होगा यहाँ से उसमें आपकी डेट ऑफ बर्थ का पासवर्ड लगा होगा, ठीक है। वहाँ से आप जब भी ओपन करेंगे तो दोस्तों इसके बाद दोस्तों आपको बताना चाहूँगा आपको डाउनलोड करने के लिए थोड़ा सा साइड में स्क्रॉल डाउन करना है और आपको एक ऑप्शन दिखेगा डाउनलोड ई पैन। जैसे ही आप डाउनलोड ई पैन पर क्लिक करेंगे आपका पैन कार्ड आ जाएगा और आपको वही डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर डाल देनी है। डेट ऑफ बर्थ जैसे ही आप डालेंगे, मैंने यहाँ डाल दिया और आप ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद दोस्तों आप देख पाएंगे आपका ई पैन यहाँ से डाउनलोड हो जाएगा और आप जहाँ चाहें इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ऑफिशियल पोर्टल से लिए डाउनलोड हुआ है। तो दोस्तों इस तरीके से कुछ आप ई पैन को अपने डाउनलोड कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। कोई भी दिक्कत आती है तो आप हमें नीचे comment करके बता सकते हैं। और दोस्तों इस तरीके के लेटेस्ट वीडियोस के लिए आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। Thank you so much for watching this video.